पास्तिनिया आमरोन अनोखनोत बोही से बिहिस्ता उद्भा बग गराके। सबीच जनरी पराइटी पास्तिनिया कोई अनोखनोत बोहा वांग सुकोक खंगोदी से अनसलतूर बोहु लुके। ये आज मेरा चौथा दिन है पांच दिन के क्लाइमेट फास्त का जलवायू संग्रक्षन के लिए है तो इसमें मैं ये मुद्दा सामने रखना चाहता था प्रदान मंत्री जी के सामने की लदाख के परियावरन, लदाख के लोग उनकी संस्कृती जो की इन पहाडों के लिए बनी हुई है उसका संग्रक्षन करना बहुत जरूरी है ये सिर्फ लदाख के लोगों के लिए जरूरी नहीं है पूरे हिमाले का संग्रक्षन और जो हिमाले के बर्फ के पहाडों से यानि ग्लेशेर से पानी आता है वो सिर्फ लदाख या इन पहाडों में नहीं बलकि पूरे उत्तर भारत के जनसंख्यार यानि कि भारत की आदी आबादी इस पर निर्बर करती है सीधे या इंडिरेक्ली तो एक आंकलन के मुताबिक 100 करोड लोग भारत की तरफ और 100 करोड लोग चीन की तरफ इन पह के ग्लेशियर्स के और यहां रहने वाले लोगों की संस्कृति के संग्रक्शन के लिए और खासकर लगाल का जो कि हमारे ही संविदान का एक अंच है उसका संग्रक्शन मिलेगा मगर आज तीन साल हुए उस पर बात भी करने को तैयार नहीं है जबकार तो शायद कुछ ऐस है कि कोई वजा है कि वो देरी कर रहे हैं मगर हमें उमीद है कि वो सिर्फ देरी है मगर दुरुस्त होगा तो इसी को थोड़ा उन तक आवाज पहुंचाने के लिए कि यहां पर लोग बेहाल हैं यहां पर युवा परेशान है क्योंकि नौक्रियां का कुछ साफ कोई नीत नहीं है तो इसलिए जो युवा यहां 12,000 नौक्री जॉब्स की उमीद कर रहे थे वो सिर्फ 600, 700, 800 पे लटके हुए हैं वैसे ही हर चीज में नीतियां नहीं बनी हैं कोई साफ नजर नहीं आ रहा है कि कैसे लदाक का यह युटी आगे जाने वाला है तो इस संग्रक्षन क जो की सिक्ष्यूडूल में है उसके लिए और जब युटी कारगर नहीं साबित हो रही है इस तरह का युटी तो फिर लोगों को अपनी जो पुरानी मांग थी लोगों की वो तो था युटी विद लेजिसलेचर तो वो दोहरा रहे हैं और जब उन्हें तसली नहीं हो रह है ताकि लदाक के लोगों को भी जमूरियत का डिमोक्रिसी का फाइदा मिले